A very good morning to all of you. आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 3, जो कि Eduteria vol 1 बुक से चलाया जा रहा है। एक दो ऑलरेडी अपलोडेड है, इससे पहले प्लेटफॉर्म वॉल्यूम 2 का भी सारे सेट्स अपलोडेड है। तो अगर आप नहीं देखें तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में एक Bihar daroga mains के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां जाके आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको हिंदी का वीडियो भी अवेलेबल करवा दिया गया है और जो रिमेनिंग कुछ वीडियोज हैं वो भी जल्द ही आप लोगों को अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। आप लोगों का, बहुत सारे लोगों का क्यूरीज था मैथ्स, मैथ्स भी चैप्टर वाइज स्टार्ट कर दिया गया है। परसेंटेज खत्म हो चुका है, रेशियो खत्म हो चुका है, अब एक नए चैप्टर के साथ स्टार्ट किया जाएगा आप लोगों का। लेकिन आ, मैं देख रहा हूँ मैथ्स में आप लोग इंटरेस्ट कम ले रहे हैं, लेकिन आप लोग ये चीज़ मत भूलिए कि मैथ्स भी आपका 10 मार्क्स का ऑलमोस्ट आएगा, और जो कि अगर आप 10 मार्क्स अगर आप मैथ्स को अच्छे से कर लेते हैं तो वो कंफर्म है कि आपको वो 10 मार्क्स दे के जाएगा। जीएस में कंफर्म नहीं है कि आप मॉडर्न हिस्ट्री पूरा पढ़ लेते हैं तो वो आपको कंफर्म 20-25 मार्क्स दे देगा, लेकिन मैथ्स में कंफर्म है कि वो आपको 10 मार्क्स दे देगा। तो कोशिश कीजिए कि जाके वो देखिए। साथ ही जो मैथ्स का लेक्चर है वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है पूरे कॉन्सेप्ट और ट्रिक के साथ, तो उसे आप एक बार देखिए, वो आप लोगों को जरूर पसंद आएगा। आप अपने दोस्तों के साथ या फिर आपके जो भी घर में कजन्स होंगे, कोई छोटे होंगे, उनको आप जरूर वो मैथ्स का वीडियो रिफर कीजिए ताकि उनको उनसे जरूर लाभ मिले। एक बार देखिए उसे, काफ़ी अच्छे ढंग से उसमें मैथ्स को एक्सप्लेन किया गया है। तो आइए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि संघ राज्य क्षेत्र पुडुचेरी की सीमा किसके साथ नहीं लगती है। तो देखिए, अगर हम बात पुडुचेरी की करते हैं तो अगर इसकी जो सीमा है वो माहे क्षेत्र के साथ केरल से तो लगती है, तो ये तो नहीं होगा आंसर, ठीक है। पुदुचेरी और कराईकल द्वारा तमिलनाडु से लगती है, तो ये भी नहीं होगा। और यमन क्षेत्र के साथ वो आंध्र प्रदेश से साझा करती है, तो ये भी नहीं होगा। यानी इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Karnataka. Puducherry से याद रखिएगा, पुडुचेरी का जो जिला है एक माहे, वहां 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला वो जिला था, जहां की जो लिंगानुपात है वो 1176 है, पर 1176 फीमेल है पर 1000 मेल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number second. Question number second कह रहा है झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो झीलों के अध्ययन को कहा जाता है लिम्ब्रोलॉजी, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मतलब लिम्ब्रोलॉजी के अंतर्गत हम लोग झील, तालाब और नदियों का अध्ययन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है मौंजली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, किस राज्य में यह स्थित है? तो ये असम में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये कहा? असम राज्य में ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित है ये मौंजली द्वीप। क्लियर है? असम से याद रखिएगा, यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है सर्बानंद सोनोवाल, यहाँ के गवर्नर का नाम है जगदीश मुखी, और यहाँ से याद रखिएगा असम से यहाँ मानस, काजीरंगा, नामेरी, राजीव गांधी औरंग, ये सारे नेशनल पार्क आसाम से हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है भारत में पीली क्रांति का संबंध है। तो भारत में जो पीली क्रांति का संबंध है वो तिलहन उत्पादन से है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और बहुत सारे तिलहन से एक और चीज याद रखिएगा, तिलहन से एक चीज याद रखिएगा, जो तिलहन प्रौद्योगिकी मिशन है उसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि तिलहन प्रौद्योगिकी मिशन की स्थापना कब हुई है, तो उन्नीस सौ छियासी में हुआ है। साथ ही साथ कुछ अन्य क्रांतियों के नाम भी याद रखिएगा, वो किससे संबंधित है ये याद रखिएगा, क्योंकि वो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे कि एज फॉर एग्जांपल हरित क्रांति, इसका संबंध खाद्यान्न उद्योग से है। रजत क्रांति, इसका उत्पादन, इसका संबंध अंडा उत्पादन से है। अमृत क्रांति, इसका उत्पा-, इसका संबंध नदी जोड़ो परियोजना से है। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है नुमालीगढ़ तेल रिफाइनरी परिकरणशाला किस राज्य में स्थित है, स्थापित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा असम। असम में ये स्थित है। ठीक है, असम में ही पहला तेल कारखाना शोधन कारखाना लगा था डिगबोई में। भारत की पहली तेल शोधन कारखाना जो था वो भी आसाम के डिगबोई में लगाया गया था। ये जो नुमालीगढ़ तेल रिफाइनरी है ये ज्वाइंट वेंचर है, किसका किसका? भारत पेट्रोलियम का, ऑयल इंडिया का और गवर्नमेंट ऑफ आसाम का। ये तीनों का ये ज्वाइंट वेंचर है, मतलब तीनों मिलके इस, इसके पे काम करते हैं। साथ ही साथ याद रखिएगा नुमालीगढ़ तेल रिफाइनरी का जो कैपेसिटी था वो पहले था three M M T P A. क्या था? Three M M T P A. M M T P A होता है million metric ton per annum, एक साल में कितना मिलियन मैट्रिक टन वो करेगा। लेकिन अब इसकी जो रिफाइनरी की जो कैपेसिटी है उसको तीन गुना बढ़ा दिया गया है और अब इसको कर दिया गया है nine M M T P A, मतलब nine million metric per annum. Next question है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है भारत में सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है। तो भारत में जो सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है वो है दामोदर घाटी परियोजना। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और है किस पर? दामोदर नदी पर। और इससे जो लाभान्वित राज्य है वो है झारखंड और पश्चिम बंगाल। दामोदर घाटी परियोजना जो है वो प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है। तो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है वो चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा पेरम्बूर चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ पचपन में। साथ ही साथ दो और याद रखिएगा, कौन कौन सा? एक है रेल कोच फैक्ट्री जो कि है पंजाब के कपूरथला में, और एक है मॉडर्न कोच फैक्ट्री जो है रायबरेली में। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है भारत में जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ ग्यारह से इक्कीस, मतलब उन्नीस सौ इक्कीस का जो जनगणना था उसमें ऋणात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई थी। उन्नीस सौ इक्कीस का जो जनगणना है इसको जनसंख्या महाविभाजक वर्ष भी कहा जाता है, और जो हुआ था वो लमसम zero point minus zero point three one percent इसमें वृद्धि दर जो थी वो निगेटिव में गया था। ठीक है, दो हज़ार ग्यारह का जनगणना अभी रिसेंटली, इसके बाद कोई जनगणना नहीं हुआ है। दो हज़ार ग्यारह का जो जनगणना है वो भारत की पंद्रहवीं जन-, जनगणना है और स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना है। क्लियर है। जनगणना से और कुछ चीज याद रखिएगा कि जनगणना जो दिवस मनाया जाता है वो ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है।
साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा, जनसंख्या का लघु विभाजक वर्ष भी पूछा जाता है, तो जनसंख्या का जो लघु विभाजक वर्ष है, वर्ष है वो है उन्नीस सौ इक्यावन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल के नाम का अर्ध, अर्थ ब्रजपात स्थल है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दार्जिलिंग। देखिए जो दार्जिलिंग है वो जनरली दो शब्दों से मिलकर बना है, एक जो है तिब्बती भाषा में दोर्जे, इस दोर्जे का मतलब ही होता है वज्रपात, और दूसरा है लिंग जिसका मतलब होता है स्थल, इसलिए उसको बोला जाता है ब्रजपात स्थल। दार्जिलिंग है कहाँ? पश्चिम बंगाल में है, वेस्ट बंगाल में। यहाँ चाय का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है। एक चीज और याद रखिएगा, दार्जिलिंग जो है उसकी हाइट है लमसम इक्कीस सौ चौंतीस मीटर। क्लियर है। शिलोंग की बात करते हैं तो शिलोंग की हाइट है पंद्रह सौ पच्चीस मीटर, ये मेघालय में है। गैंगटोक की बात करते हैं तो इसकी हाइट है अठारह सौ पचास मीटर, सिक्किम में है। और उद-, उदक, उटकमंड की बात करते हैं तो ये तमिलनाडु में स्थित है। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है वायुमंडल में जिस ओजोन क्षेत्र का पता लगाया गया है वह कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंटार्कटिका के ऊपर है। देखिए ओजोन जो है वो समताप मंडल में इसकी उपस्थिति होती है और ओजोन का जो सबसे अधिक ह्रास होने का पता लगा है वो अंटार्कटिका के ऊपर पता चला है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Question number eleven कह रहा है पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व किस मंडल में होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्षोभ मंडल, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं। इसको हम लोग क्षोभ मंडल को और क्या बोलते हैं, संवहन मंडल भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। क्या कहते हैं, संवहन मंडल करते हैं। जनरली जो वायुमंडल है उसको हम लोग मुख्यतः पांच स्तर में विभाजित करते हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, ओजोनस्फेयर, आयनोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। मतलब क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ओजोन मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल। इसमें से समताप मंडल की अगर बात करें तो समताप मंडल से याद रखिएगा ये इसमें वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा होती है। आयन मंडल से याद रखिएगा इसमें संचार उपग्रह जो होते हैं वो इसी मंडल में अवस्थित होते हैं। और जो ये मध्य मंडल मतलब ओजोन मंडल जो है वो ओजोन गैस की इसमें एक परत पाई जाती है, इसीलिए इसको पृथ्वी का सुरक्षा कवच भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है आइसो, आइसोनेफ शब्द घोतक है। तो आइसोनेफ शब्द जो घोतक है, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समान मेघाच्छादन के लिए। देखिए अगर हम बात समान लवणता की करते हैं तब समान लवणता को मिलाने वाली रेखा को आइसोहेलाइन कहते हैं। समान वर्षा की बात करते हैं तो समान वर्षा वाले स्थान को मिलाने वाली रेखा को आइसोहाइट कहते हैं और समान दाब को मिलाने वाली रेखा को आइसोबार कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है राष्ट्रीय एटलस एवं तत्वगत मानचित्रण संस्थान कहाँ स्थित है? मतलब national atlas and thematic mapping कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता में ये स्थित है।
और ऑप्शन की अगर बात कर लेते हैं तो कोलकाता से और याद रखिएगा कि कोलकाता में पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग भी है, जूट अनुसंधान संस्थान भी है। पुणे की बात करते हैं तो पुणे से याद रखिएगा इंडियन सिक्योरिटी प्रेस, भारतीय मौसम वेधशाला। देहरादून से याद रखिएगा पेट्रोलियम संस्थान, वन अनुसंधान केंद्र। नई दिल्ली से याद रखिएगा कृषि अनुसंधान केंद्र, मौसम विज्ञान संस्थान, भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, ये सब का संबंध नई दिल्ली से है। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है ओजोन परत के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 16 सितंबर को मनाया जाता है। और देखिए ओजोन से रिलेटेड एक चीज और याद रखिएगा कि ओजोन से रिलेटेड दो समझौता हुआ है, एक है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो कि उन्नीस सौ सतासी में हुआ है और एक है वियना सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ है। इन दोनों का काम यही था, ओजोन से रिलेटेड ये सम्मेलन है, तो ये दोनों भी याद रखिएगा। साथ ही साथ सितंबर महीने के कुछ और इंपॉर्टेंट डेज आपको याद रखने होंगे जो कि है जैसे कि 8 सितंबर अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, 14 सितंबर हिंदी दिवस, 21 सितंबर विश्व शांति दिवस, 27 सितंबर विश्व पर्यटन दिवस। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है जल निर्गम छिद्र किस प्रकार की स्थलाकृतियों में पाए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चूना क्षेत्र या फिर कोलेस्ट्रॉल वाले भाग में वायुमंडलीय CO2 युक्त जल से असंख्य छिद्रों का निर्माण होता है। मतलब चूना क्षेत्र में जो होता है वो जल स्थलाकृतियों में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है मुरलेन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो मुरलेन नेशनल पार्क जो है वो मिजोरम में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मिजोरम से और याद रखिएगा यहाँ माउंटेन राष्ट्रीय पार्क भी है, डाम्फा अभ्यारण्य भी मिजोरम में है। मेघालय की अगर बात कर लेते हैं तो मेघालय से याद रखिएगा यहाँ बलफकरम नेशनल पार्क है, सिजू अभ्यारण्य है, नांगखिलेम अभ्यारण्य है। त्रिपुरा से याद रखिएगा यहाँ क्लाउडेड राष्ट्रीय पार्क है। नागालैंड से याद रखिएगा यहाँ इटांगी अभ्यारण्य है। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है आपातकाल के दौरान कुछ मूल अधिकारों का स्थगन राष्ट्रपति द्वारा कर दिया जाता है, यह व्यवस्था भारतीय संविधान के किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जर्मनी, ऑप्शन नंबर ए। देखिए बात कर लेते हैं हम लोग राष्ट्रीय आपातकाल की। तो राष्ट्रीय आपातकाल का घोषणा जैसे ही होता है वैसे ही अनुच्छेद 19 में जो वर्णित हमारा मूल अधिकार है वो स्वतः ही निलंबन हो जाता है उसका। लेकिन अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर, 20 और 21 कभी निलंबन नहीं होता है, 20 और 21 को छोड़कर बाद बाकी मूल अधिकार जो है वो राष्ट्रपति के अकॉर्डिंग वो उसके लिए राष्ट्रपति आदेश जारी करता है उन सभी अधिकारों के निलंबन के लिए। क्लियर है? तो ये कहां से लिया गया? जर्मनी से लिया गया। जर्मनी से क्या लिया गया है? आपातकाल के परिवर्तन के दौरान राष्ट्रपति को मौलिक अधिकार संबंधित शक्तियां जो है वो जर्मनी से लिया गया है। अगर हम बात अमेरिका की कर लेते हैं तो अमेरिका से मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनर्वलोकन, राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, वित्तीय आपातकाल, ये सब अमेरिका से लिया गया है। ब्रिटेन की अगर बात करते हैं तो ब्रिटेन से संसदात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता, ये सब ब्रिटेन से लिया गया है। जापान की बात करते हैं तो जापान से लिया गया है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है वो जापान से लिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, धर्मनिरपेक्षता का पालन करना एक मौलिक अधिकार नहीं, मौलिक कर्तव्य नहीं है। देखिए मौलिक कर्तव्य शुरू में थे 10, लेकिन अभी प्रेजेंट में है 11। मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा, लिया गया है रसिया से, है कहां, भाग 4 के क में अनुच्छेद 51 के क में मौलिक अधिकार को रखा गया है। ये उस समय लेकिन 10 मौलिक अधिकार को जोड़ा गया था और एक जो ग्यारहवां मौलिक अधिकार है उसको जोड़ा गया छियालीसवां 86 संविधान संशोधन 2002 के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 19 हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से किस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को सर्वप्रथम ब्रिटिश संसद के अधीन लाया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, regulating act 1773। देखिए 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा ही ब्रिटिश सरकार का कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर जो नियंत्रण था वो सशक्त हो गया था। और ऑप्शंस की अगर हम बात कर लेते हैं तो अगर हम बात करते हैं पिट्स इंडिया एक्ट 1784, तो जो 1784 का जो पिट्स इंडिया एक्ट था, इससे याद रखने वाली बात है कि इसी के तहत दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ था, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और board of controller. Board of directors जो था वो व्यापारिक मामलों के लिए था और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर्स जो था वो राजनीतिक मामलों के लिए था। अगर हम बात 1793 के चार्टर एक्ट का करते हैं, 1793 का चार्टर अधिनियम का करते हैं, तो इसके द्वारा जो था वो नियंत्रण बोर्ड के जो जितने भी सदस्य और कर्मचारियों थे उनका जो वेतन दिया जाता था वो भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था कर दी गई। फिर बात अगर चार्टर एक्ट 1833 की करते हैं तो इसके तहत क्या हुआ था कि कंपनी के व्यापारिक अधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया था, पहला चीज। दूसरा चीज हुआ था कि भारत में दास प्रथा को विधि विरुद्ध घोषित कर दिया गया था इसी अधिनियम के द्वारा। तीसरा हुआ था जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा था। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इकसठवां संविधान संशोधन जो कि 1989 में हुआ था और इसी के से मतदान की जो वोटिंग की जो एज है उसको घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई है। और ऑप्शन की अगर हम बात करते हैं, अगर हम इक्यानवा संविधान संशोधन की बात करते हैं तो ये हुआ है 2003 में, ठीक है। और इसी के तरह ये इसी के तहत ये उपबंध रखा गया है कि लोकसभा और विधानसभा की जो सदस्य की संख्या होगी, मतलब जितनी सदस्य की संख्या होगी उसका 15% ही मंत्रिपरिषद होगा, ठीक है। अगर हम बात 69वां संविधान संशोधन की कर लेते हैं तो ये 1991 में हुआ था और इसी के तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया। अगर हम बात इकहत्तरवां संविधान संशोधन की करते हैं तो ये 1992 में हुआ और इसी के तहत 8वीं अनुसूची में 3 भाषाओं कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया।
क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है, किसी वयस्क व्यक्ति को जिसका नाम मतदाता सूची में है उसे मत देने का अधिकार है, यह संविधान के किस अनुच्छेद से उसे प्राप्त है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 326। देखिए ये निर्वाचन आयोग की ही बात करते हैं तो निर्वाचन आयोग की सबसे पहले तो स्थापना देख लीजिए। निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को। निर्वाचन आयोग है भाग 15 में और निर्वाचन आयोग से अनुच्छेद निहित है 324 से लेकर 329 तक जो अनुच्छेद है इन सबका संबंध निर्वाचन आयोग से ही है। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी या नोट कहा है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Osborne Barker एक राजनीतिक विज्ञान के प्रोफेसर थे, इन्होंने भारतीय संविधान के प्रस्तावना को भारतीय संविधान का कुंजी नोट कहा था। प्रस्तावना से एक चीज याद रखिएगा, प्रस्तावना में सिर्फ अभी तक एक बार संशोधन किया गया है, वो भी बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है, निम्नलिखित में से किसने प्रारूप समिति के सामने प्रस्तावना प्रस्तुत किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Jawaharlal Nehru के द्वारा प्रारूप समिति के सामने प्रस्तावना प्रस्तुत किया गया था। देखिए प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? प्रारूप समिति का गठन हुआ था 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को और इसलिए सात सदस्य, सात सदस्य थे जिसका अध्यक्ष बनाया गया था भीमराव अंबेडकर को। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है, भारत के किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन समानता अधिकतम कितनी अवधि काल के लिए लगाया जा सकता है? तो ये बात कर रहा है यहाँ पे राष्ट्रपति शासन की, तो राष्ट्रपति शासन जो है वो अधिकतम 3 वर्षों के लिए लगाया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए राष्ट्रपति की अगर बात करते हैं, आप पहले तो समझ लीजिए तीन होते हैं, तीन जो इमरजेंसी है वो है तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। तीन सौ बावन है राष्ट्रीय आपात, तीन सौ छप्पन है राष्ट्रपति शासन और 360 है वित्तीय आपात। अब हम लोग बात इस क्वेश्चन में कर रहे हैं 356 की, जो कि है राष्ट्रपति शासन। तो राष्ट्रपति शासन की अगर बात करते हैं तो राष्ट्रपति शासन का घोषणा यदि संसद के दोनों सदन साधारण बहुमत से अलग-अलग 60 दिनों के भीतर अनुमोदन कर दे तो राष्ट्रपति शासन की घोषणा 6 माह के लिए आगे बढ़ जाती है। इसी प्रक्रिया से इसे दूसरी बार आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन इसे एक वर्ष से अधिक समय के लिए तभी बढ़ाया जा सकता है जब दो शर्तें फुलफिल हो। वो दोनों शर्तें क्या है? राष्ट्रीय आपात की घोषणा हो और भारत का चुनाव आयोग यह प्रमाणित कर दे कि चुनाव कराना संभव नहीं है। इस केस में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि जो होगी वो 3 वर्ष हो जाएगी। राष्ट्रपति शासन से एक चीज याद रखिएगा, राष्ट्रपति शासन सबसे पहले पंजाब में लगाया गया था। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है, किसी राज्य की विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कुल सदस्यों का एक बटा छह नामित किया जाता है। विधान परिषद की अगर बात करते हैं तो विधान परिषद में राज्यपाल जो होता है वो कुल सदस्यों का एक बटा छह सदस्य को नामित करता है। राज्यपाल वैसे सदस्य का मनोनयन करता है जो साहित्य, ज्ञान, कला, सहकारिता आंदोलन और समाज सेवा का विशेष ज्ञान व व्यवहारिक अनुभव रखता हो।
एक चीज यहां से याद रखिएगा कि जो राज्यपाल के द्वारा जो नामित सदस्य होंगे उसको किसी भी स्थिति में अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है कोई राजनीतिक दल को क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किसी एक राज्य में कुल वैध मत का 6% मत उसे प्राप्त करना होगा, तभी उसे क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है संवेग का मात्रक। संवेग यानी मोमेंटम की यह बात कर रहा है, तो मोमेंटम होता क्या है? मोमेंटम इक्वल टू यानी संवेग इक्वल टू होता क्या है? द्रव्यमान इंटू वेग। द्रव्यमान का होता है किलोग्राम और वेग का होता है मीटर पर सेकंड, तो इसका हो जाएगा किलोग्राम मीटर पर सेकंड यानी ऑप्शन नंबर बी। यहां से एक चीज याद रखिएगा, मोमेंटम जो होता है मतलब संवेग जो होता है वो वेक्टर क्वांटिटी होता है, सदिश राशि होता है। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है मिलान करने के लिए कह रहा है, तो देखिए इसको मिलाइए, जो फैदोमीटर होगा वो मिलेगा किससे? समुद्र की गहराई नापने वाला यंत्र है। फ्लक्स मीटर क्या है? चुंबकीय प्रवाह मापने वाला यंत्र है। गैल्वेनोमीटर की अगर बात करते हैं तो गैल्वेनोमीटर क्या है? विभवांतर मापने वाला यंत्र है। और गायरोस्कोप की बात करते हैं तो ये घूर्णन गति मापने वाला यंत्र है। तो इसको अगर आप मिला लीजिएगा तो ये ऑप्शन नंबर बी के साथ मैच करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Question number 29 कह रहा है मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? तो मानव मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा भाग होता है वो होता है सेरेब्रम, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। मस्तिष्क से याद रखिएगा, मस्तिष्क का जो वजन होता है वो 1400 ग्राम के पास होता है। कितना होता है? 1400 ग्राम होता है। क्लियर है? सेरेब्रम से याद रखिएगा, बुद्धि हमारे शरीर में जो बुद्धिमत्ता होती है, जो हमारा इच्छा शक्ति होता है या चिंतन का कार्य होता है, ये सब कार्य करता है सेरेब्रम। अगर हम बात मेडुला ऑब्लांगेटा की करते हैं तो ये मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है और इसका जो मुख्य कार्य है वो है रक्तदाब, हृदय की धड़कन, श्वसन, ये सब का नियंत्रण करना काम है मेडुला ऑब्लांगेटा का। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर काम करता है? तो वॉशिंग मशीन जो है वो काम करता है अपकेंद्रण के सिद्धांत पर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, washing machine अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर काम करता है, मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के सिद्धांत पर काम करता है। यह एक चीज और याद रखिएगा, जो दूध से हम लोग मक्खन निकालते हैं वो भी अपकेंद्रण के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अणुओं के बीच सहसंजक बल के कारण पृष्ठ तनाव पैदा होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? तो ऑक्सीजन की खोज किया गया था जोसेफ प्रिस्टले के द्वारा 1774 में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगर हम बात एंडरसन की करते हैं तो एंडरसन से याद रखिएगा इन्होंने पोजिट्रॉन की खोज की थी। हेनरी कैवेंडिश से याद रखिएगा इन्होंने हाइड्रोजन का खोज किया था। रॉबर्ट बॉयल से याद रखिएगा रॉबर्ट बॉयल जो थे वो रॉयल सोसाइटी के संस्थापक थे तथा साथ ही साथ इन्होंने तत्वों की प्रथम वैज्ञानिक परिभाषा भी दिया था। क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है निम्न में से कौन मिश्रण नहीं है? तो देखिए ऑप्शंस जो दिया हुआ है वो है वायु, एलपीजी, गैसोलीन और आसुत जल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D.
आसूत जल। क्यों? क्योंकि वायु जो है वो तो मिश्रण है किसका, जैसे नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, वाटर वेपर हो गया। एलपीजी की अगर बात करते हैं तो एलपीजी जो है वो ब्यूटेन का और प्रोपेन का मिक्सचर है। गैसोलीन की अगर बात करते हैं तो ये जि, जितने भी डिफरेंट एल्केन्स है, अल्कीन्स है, साइक्लोअल्केन्स है, उसका मिश्रण है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आसूत जल। क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है नाभिक की खोज किसने की थी? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रदरफोर्ड के द्वारा नाभिक की खोज की गई थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। गोल्डस्टीन की बात करते हैं तो इनके द्वारा प्रोटॉन की खोज की गई थी और न्यूट्रॉन की खोज की गई थी जेम्स चैडविक के द्वारा। नील्स बोर की अगर बात करते हैं तो नील्स बोर से याद रखिएगा ये डेनमार्क के थे और इन्होंने क्वांटम विचारों के आधार पर हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम की व्याख्या की थी। Question number thirty five, question number thirty five कह रहा है अक्रिय गैसों के परमाणुओं का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अस्थायी होता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। क्योंकि देखिए अक्रिय गैसों को बाह्यतम कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन संख्या होता है उस गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बराबर होता है, तो इसके कारण इन जो अक्रिय गैस होते हैं इनकी जो प्रकृति होती है वो अस्थायी होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कह रहा है प्राकृतिक गैस में कार्बन अणुओं की संख्या है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो होता है ये नेचुरल गैस में अणुओं की संख्या है, ये पेट्रोल में है, ये नेफ्था में है और ये किरोसिन ऑयल में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कह रहा है निम्न में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, के जो है वो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। के का मतलब होता है पोटेशियम, इसका एटॉमिक नंबर होगा 19, एजी का मतलब होगा सिल्वर, इसका एटॉमिक नंबर होगा 47, एयू का मतलब होगा गोल्ड, इसका एटॉमिक नंबर होगा 79 और यही जो होगा वो सबसे कम अभि अभिक्रियाशील होता है गोल्ड। सीयू का मतलब होगा कॉपर और इसका जो एटॉमिक नंबर होगा वो हो जाएगा 29। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है वयस्कों में अतिसार का प्रमुख कारण क्या है? अतिसार को हम लोग डायरिया के नाम से भी जानते हैं। अतिसार का जो प्रमुख कारण है वयस्कों में वो है नोरोवायरस। लेकिन अगर यही क्वेश्चन में पूछ दिया जाए कि बच्चों में अतिसार का प्रमुख कारण क्या है, तब हो जाएगा answer rotavirus. Question number 39 कह रहा है बर्फ का हिमांक एवं द्रव्यांक कितना होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है जीरो डिग्री सेल्सियस, यानी option number A. Question number forty कह रहा है भारत के राष्ट्रीय पुष्प का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है वो है कमल और उसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है न्यूलोमा न्यूसीफेरा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। पिस्मम स्टेबियम जो है ये मटर का वैज्ञानिक नाम है।
ये जो है ये धान का वैज्ञानिक नाम है और ये गेहूं का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, अगर और ऑप्शंस की मतलब और राष्ट्रीय चिन्हों की बात करते हैं तो राष्ट्रीय जो पक्षी है वो मोर है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है पावो क्रिस्टेटस। राष्ट्रीय फल आम है और इसका वैज्ञानिक नाम है मैग्नीफेरा इंडिका। राष्ट्रीय पशु बाघ है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है पैंथेरा टाइग्रस लिनियास। राष्ट्रीय नदी है वो है गंगा और इससे एक चीज याद रखिएगा, गंगा को राष्ट्रीय नदी 4 नवंबर 2008 को घोषित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है डीएनए कहाँ पाया जाता है? डीएनए होता क्या है? डीएनए जो होता है वो होता है डाई राइबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, इसका जो आ, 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 मतलब कि पाया कहाँ जाता है? सबसे ज़्यादा ये केंद्रक में पाया जाता है अधिकांश मात्रा में, और माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है, हरित लवक में भी पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। Question number 42, question number 42 कह रहा है कवक एवं शैवाल के बीच सहजीवी संबंध को क्या कहते हैं? तो कवल एवं शैवाल, कवक एवं शैवाल के जो बीच सहजीवी संबंध होता है उसको कहा जाता है हेलोटिज्म। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है भारत के किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है? तो जैविक मरुस्थल कहा जाता है दामोदर नदी को। क्यों? क्योंकि जो दामोदर नदी है वो बहुत ज्यादा प्रदूषित है और इसके कारण उसमें जीव जंतु कम पाए जाते हैं, इसीलिए उसको जैविक मरुस्थल कहा जाता है। दामोदर नदी से याद रखिएगा, जो दामोदर नदी है वो झारखंड के छोटा नागपुर पठार से निकलती है और झारखंड और पश्चिम बंगाल में बहती है। दामोदर से एक और चीज याद रखिएगा, दामोदर को बंगाल का अभिशाप भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है यूएनएफ ट्रिपल सी के कॉप 26 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो कॉप 26 का आयोजन जो होगा वो किया जाएगा स्कॉटलैंड में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए कॉप का मतलब होता है conference of parties. Conference of parties का जो कॉप 25 था वो कहाँ हुआ था? कॉप 25 हुआ था मैड्रिड स्पेन में और कॉप 26 जो होगा वो स्कॉटलैंड में होगा। अगर हम बात यूएनएफ ट्रिपल सी की करते हैं तो इसका मतलब होता है United Nation Framework Convention on Climate Change. ये 1992 में ड्राफ्ट किया गया था और उन्नीस सौ चौरानवे से ये इफेक्टिव है। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है बचौर किस पशु की नई नस्ल है? तो ये गाय की नई नस्ल है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इसके साथ साथ ही गाय के कुछ और नस्लें के भी नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जैसे कि है साहिवाल, राठी, सिंधी, अंगोल, ये सब गाय के कुछ अन्य नस्लें हैं जो आपको याद रखने होंगे। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विदेशी कंपनियों के ऋण पत्र को शामिल किया गया है।
क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है निम्न में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन द्वारा मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है? तो मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन 1990 से किया जा रहा है और ये यूएनडीपी के द्वारा किया जाता है। यूएनडीपी मतलब यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। अगर बात हम लोग विश्व बैंक की कर लेते हैं तो विश्व बैंक का याद रखिएगा ये 1944 में स्टैब्लिशमेंट हुआ था और इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन। अगर हम यूएनडीपी की बात करते हैं तो ये 1965 में हुआ था, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क। यूनिसेफ की बात करते हैं तो ये 1946 में हुआ था, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क। और आईएमएफ की बात करते हैं तो आईएमएफ वाशिंगटन में इसका हेडक्वार्टर है और इस्टेब्लिशमेंट ईयर है 1945। आईएमएफ का फुल फॉर्म होगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यूनिसेफ का फुल फॉर्म होगा United Nation International Children Emergency Fund, UNDP का होगा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और वर्ल्ड बैंक तो वर्ल्ड बैंक है ही। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो देखिए अगर हम बात लोग रिजर्व बैंक की करते हैं तो रिजर्व बैंक जो था वो आरबीआई एक्ट 1934 के तहत 1 अप्रैल, आरबीआई एक्ट 1934 के तहत 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई थी और फिर जाके 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसको नेशनलाइज कर दिया गया था, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात आरबीआई की करते हैं तो रिजर्व बैंक जो है वो हमारा केंद्रीय बैंक है, सेंट्रल बैंक है और इसको बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है निम्न में से कौन सा एक विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में शामिल नहीं होगा? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पोर्टफोलियो निवेश जो होगा वो शामिल नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है रुपये की परिवर्तनीयता का क्या तात्पर्य है? तो रुपये की परिवर्तनीयता का तात्पर्य है रुपये को अन्य मुद्रा में परिवर्तित करने हेतु अनुमति। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है भारत में मुद्रा के निर्गमन हेतु निम्न में से कौन सी प्रणाली अपनाई गई है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूनतम आरक्षित प्रणाली अपनाई गई है। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है भुगतान संतुलन क्या है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, किसी देश के सभी निवासियों का शेष विश्व के साथ सभी आर्थिक व्यवहारों का विवरण ही भुगतान संतुलन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है बौद्ध धर्म से जुड़े तथ्यों में से असत्य की पहचान कीजिए। तो पहला कह रहा है गौतम बुद्ध अपने 35वें वर्ष में संबोधि यानी ज्ञान की प्राप्ति किए थे, तो ये बिल्कुल सही है। वो पैंतीसवें वर्ष, पैंतीसवें, पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा की रात को निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे अपना ज्ञान प्राप्त किए थे। दूसरा है बौद्ध बौद्ध धर्म से जुड़े उपदेश पाली भाषा में दिए गए हैं, ये भी बिल्कुल सही है। फिर है बौद्ध धर्म में जाति प्रथा को महत्व दिया गया, ये गलत है, क्योंकि जो महात्मा बुद्ध थे उन्होंने जाति प्रथा को कठोर निंदा किया था, जाति प्रथा का, उनने कभी जाति प्रथा को महत्व नहीं दिया था। तो ऑप्शन सी जो होगा वो गलत होगा और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर होगा। बौद्ध मत मुक्त हेतु मध्यम मार्ग का उपदेश देता है, ये सही है। गौतम बुद्ध से एक चीज और याद रखिएगा, इन्हें लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। अगर बात आती है उपदेश की तो ये अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिए थे और सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। चार बौद्ध संगतियां हुई थी, पहला राजगिरी में, दूसरा वैशाली, तीसरा पाटलिपुत्र और चौथा कुंडलवन।
क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है महात्मा बुद्ध की मुद्रा व प्रतीक संबंधी सूची एक मन सूची दो में से असत्य जोड़ी की पहचान कीजिए। तो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं कि अभय मुद्रा शांति सुरक्षा दयालता बिल्कुल सही है, ध्यान मुद्रा ज्ञान की भाव भंगिमा ये गलत है। ध्यान मुद्रा जो है वो बुद्ध द्वारा संघ के नियमों के लिए समाधि व संकेंद्रण था। करण करुणा मुद्रा आसुरी शक्तियों का नाश सही है और धम्मचक्र मुद्रा प्रथम धर्मोपदेश ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है रामचरित मानस में सुंदरकांड के ठीक बाद कौन सा कांड आता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लंका कांड जो है वो रामचरितमानस में सुंदरकांड के बाद ठीक बाद आता है। अगर यही क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि ठीक पहले कौन सा आता है तो ठीक पहले आ जाएगा किष्किंधा कांड। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है डायमेक्स बिंदुसार के दरबार में किस राजा के द्वारा भेजा गया था? तो डायमेक्स जो था वो बिंदुसार के दरबार में सीरिया के नरेश एंटियोकस के द्वारा भेजा गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ये जो डायमेकस था इसको मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी भी माना जाता है। बिंदुसार की बात करते हैं तो बिंदुसार जो था वो चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी था जो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व मगध की गद्दी पर बैठा था। बिंदुसार से एक चीज याद रखिएगा, इसके शासनकाल में तक्षशिला में जो दो विद्रोह हुआ था उसको दबाने के लिए इसने पहले सुसीम को भेजा था और फिर बाद में अशोक को भेजा था। तो ये क्वेश्चन बड़े अच्छे से याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि तक्षशिला में हुए विद्रोह को दबाने के लिए बिंदुसार ने किसको भेजा था। तो पहले नंबर पर सुसीम को भेजा था और उसके बाद फिर अशोक को भेजा था। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है अशोक का धम्म का वर्णन किस अभिलेख से मिलता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरे व सातवें अभिलेख से मिलता है। टोटल शिलालेखों की संख्या थी 14, जिसकी खोज हुई थी 1750 में, लेकिन पढ़ा गया था 1837 में। अब स्तंभ लेखों की संख्या थी 7। जो सातवां अभिलेख था वो सबसे लंबा था। कुछ अभिलेख याद रखिएगा जिसका संबंध किससे है। पहला अभिलेख था पशु बलि की निंदा, पांचवा अभिलेख था धर्म महामात्रों की नियुक्ति, सातवां और आठवां अभिलेख है अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख, तेरहवां अभिलेख जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसमें है कलिंग युद्ध का वर्णन, और चौदहवां अभिलेख जो है वो है जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए प्रेरित करना। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है ताम्रलिपि भारत के किस तट पर स्थित बंदरगाह है? तो ताम्रलिपि जो है वो पूर्वी तट पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ये बंगाल की खाड़ी में स्थित एक प्राचीन नगर है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है मौर्योत्तर काल में आने वाले विदेशी का आगमन क्रमानुसार क्रमानुसार निम्न है। तो देखिए ये पूछ रहा है कि विदेशी के द्वारा जो आक्रमण आक्रमणकारी जो आए थे मौर्योत्तर काल में उनका आगमन का क्रम क्या है? तो इनका आगमन का जो क्रम होगा वो हो जाएगा option number B Indo Greek, मतलब हिंद यूनानी पहले आए, फिर शक आए, फिर पल्लव आए, पार्थियाई आए, फिर कुषाण आए।
क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है, प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने का सिक्का किसने चलाया? तो प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने का सिक्का कुषाणों, कुषाण के द्वारा चलाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कुषाणों ने ही नियमित रूप से सोने का सिक्का चलवाया था। कुषाणों से याद रखिएगा, कुषाण वंश का जो संस्थापक था उसका नाम था कुजल कडफिसेस। इसकी राजधानी थी पुरुषपुर, जिसको हम लोग पेशावर बोलते हैं, और इस वंश का एक राजा था कनिष्क। ठीक है, इसने एक अठहत्तर ईस्वी में एक संवत चलवाया था जो शक संवत से प्रसिद्ध है और जिसको भारत सरकार द्वारा भी प्रयोग में लाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है, समुद्रगुप्त को निम्न में से कौन सी उपाधि नहीं प्राप्त है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कर्मादित्य, क्योंकि कर्मादित्य जो है वो स्कंदगुप्त को कहा जाता है। बाद बाकी ये सब किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। समुद्रगुप्त को भारत को नेपोलियन भी कहा जाता है, यह भी याद रखिएगा। उसने हुआ क्या था कि उसने आर्यावर्त के 9 शासकों और दक्षिणावर्त के 12 शासकों को पराजित कर दिया गया था और इसी विजय के कारण उसको भारत का नेपोलियन कहा जाने लगा था। समुद्रगुप्त से एक और चीज याद रखिएगा, इसको कविराज भी कहा जाता है। समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 आपको मैच करने के लिए कह रहा है, मेदसौर मंदसौर अभिलेख जो है वो मैच करेगा यशोधर्मन के द्वारा, भीतरी स्तंभ अभिलेख जो है ये स्कंदगुप्त से मैच करेगा, एरन अभिलेख जो है वो भानुगुप्त से मैच करेगा और बिल बिलसंड स्तंभ लेख जो है वो कुमारगुप्त के साथ मैच करेगा। एरन अभिलेख इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एरन अभिलेख से एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण कहां से मिलता है, तो पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण हमें यही एरन अभिलेख से मिलता है। क्वेश्चन नंबर 63 कर रहा है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो Hindustan Republican, Hindustan socialist Republican association की जो स्थापना हुई थी वो 1928 में हुआ था भगत सिंह के द्वारा। लेकिन एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, उसमें यह सोशलिस्ट वर्ड नहीं जोड़ा जाएगा, तब अगर आ जाएगा तो वो हुआ था 1924 में सचिंद्र सान्याल के द्वारा। 1926 की बात करते हैं तो 1926 से याद रखिएगा नौजवान सभा की संस्थापक, स्थापना हुई थी 1926 में और किसके द्वारा किया गया था? भगत सिंह, यशपाल और छबील दास के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था? तो देखिए कांग्रेस सिर्फ और सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, यानी वो प्रथम और तृतीय में भाग नहीं लिया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। प्रथम गोलमेज सम्मेलन की बात करते हैं तो वो 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक चला था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से 4 दिसंबर 1931 तक चला और तृतीय गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 के बीच आयोजित किया गया था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था, तो फिर इसके बाद गांधी इरविन समझौता हुआ और उस समझौता के बाद द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में फिर से कांग्रेस भाग लिया था।
क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कांग्रेस की 1907 में हुए सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो कांग्रेस के 1907 में जो सूरत का अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ये याद रखिएगा 1907 के सूरत अधिवेशन से कि इसी सूरत अधिवेशन में कांग्रेस जो था वो गर्म दल और नरम दलों में विभाजित हो गया था। फिर 1916 के लखनऊ अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार के द्वारा किया गया था, उसी में फिर मुस्लिम लीग से समझौता हुआ था कांग्रेस का। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है लॉर्ड कर्जन के समय भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित हुआ? तो लॉर्ड कर्जन के समय थॉ-, थॉमस रैले के, अ, अध्यक्षता में 1904 में ये हुआ है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो था वो पारित हुआ था। लॉर्ड कर्जन से याद रखिएगा इसका जो टेन्योर था वो था 1899 से 1905 और इसकी जो महत्वपूर्ण घटना है वो इसी के समय में 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था। दूसरा चीज इससे एक चीज याद रखिएगा, इसमें भारतीय पुरातत्व विभाग की भी स्थापना किया था। साथ ही साथ, अ, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है घेरे की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का जनक किसको माना जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Warren Hastings को माना जाता है। वारेन हेस्टिंग से एक चीज याद रखिएगा, इसने मुगल सम्राट को मिलने वाला जो 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन थी उसको भी बंद करवा दिया था। साथ ही साथ इसने 1781 में कलकत्ता में प्रथम मदरसा भी स्थापित किया था जिसमें मुस्लिमों का स्कूल या पढ़ाया जाता है। लॉर्ड क्लाइव से याद रखिएगा, लॉर्ड क्लाइव जो था वो बंगाल के समस्त क्षेत्र के लिए दो उप दीवान, मतलब बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खान और बिहार के लिए राजा सिताब राय को नियुक्त किया था। लॉर्ड वेलेजली से याद रखिएगा, इसने सहायक संधि की पद्धति शुरुआत की थी और यह स्वयं को बंगाल का शेर कहता था। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बंगाल में कहां जातीय सरकार का गठन किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तामलुक में। तो बंगाल के मिदनापुर जिले के तामलुक नामक स्थान पर 17 दिसंबर 1942 को जातीय सरकार का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना किसने की थी? देखिए इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की अगर बात करते हैं तो ये जनरली हुआ क्या था कि पूर्ण स्वाधीनता के लक्ष्यों को स्वीकार करवाने के लिए कांग्रेस के भीतर मतलब एक दबाव समूह के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। कब? 1928 में। और किसके द्वारा? ये तीनों के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और एस श्रीनिवास अयंगर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Question number 70 का रहा भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था। तो कब बम फेंका था? 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एक्चुअली हुआ क्या था कि पब्लिक सेफ्टी बिल के विरोध में इन्होंने खाली बेंचों पर, अ, अ, बम फेंका था। क्यों? और इन्होंने पर्चे में लिख दिया था कि हमारा जो मकसद है वो किसी की जान लेना नहीं है, बल्कि बहरे कानों तक हमारी आवाज पहुंचाना है।
क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कांग्रेस के मंच से पहली बार वंदे मातरम का गान अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन के दौरान गाया गया। कांग्रेस की इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। तो कांग्रेस की इस अधिवेशन की अध्यक्षता रहीमतुल्ला सयानी के द्वारा किया गया था। तो option number C R S M Sayani इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है देसी रियासतों के प्रति अधीनस्थ प्राखर्त प्राथर्क की नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Lord Hastings के द्वारा ये अपनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है निम्नलिखित में से किसने सेवा सदन की स्थापना की थी? तो सेवा सदन की स्थापना बहराम जी एम मालाबारी के द्वारा वर्ष अठारह सौ पचासी में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ज्योतिबाई फूले से याद रखिएगा, इन्होंने अठारह सौ इक्यावन में बालिका बालिका विद्यालय की स्थापना किया था। रमाबाई से याद रखिएगा, इसने 1889 में शारदा सदन की स्थापना किया था। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला राज्य। तो सहायक संधि स्वीकार करने वाला जो पहला राज्य था वो था हैदराबाद। ये 1798 में हुआ था। तो सत्रह सौ अंठानवे में सबसे पहले स्वीकार किया था हैदराबाद। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। फिर मैसूर और तंजोर जो था वो 1799 में किया था। ठीक है, सहायक संधि की बात करते हैं तो सहायक संधि शुरू किया गया था लॉर्ड वेलेजली के द्वारा, लेकिन लॉर्ड वेलेजली से पहले भी फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले के द्वारा ये शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि चाइना मैन का संबंध किस खेल से है? तो चाइना मैन से आप लोगों को एक नाम याद आ रहा होगा, कुलदीप यादव जो भारत के बॉलर हैं वो चाइना मैन उनको बोला जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, China man शब्द का संबंध जो है वो क्रिकेट से है। चाइना मैन एक तरह का बॉलिंग का तरीका है। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है जेंद अवेस्ता किस धर्म का धार्मिक ग्रंथ है? तो ये जो है वो पारसी धर्म का धार्मिक ग्रंथ है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम यहूदी धर्म के धार्मिक ग्रंथ की बात करते हैं तब है तोरा, ईसाई का धार्मिक ग्रंथ है बाइबल। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है फीफा महिला विश्व कप फुट, फुटबॉल विश्व कप 2019 का खिताब किस देश ने जीता है? तो अमेरिका ने जीता है नीदरलैंड को हरा के। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अमेरिका की जो महिला टीम है वो चौथी बार ये खिताब जीती है। और ये आयोजन कहाँ हुआ था? आयोजन हुआ था फ्रांस में। फीफा की अगर बात करते हैं तो फीफा का फुल फॉर्म होता है international federation of association football. इसकी स्थापना 1904 में हुआ था। कहाँ? पेरिस में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ? इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है जियानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो सर्वप्रथम जो जैव विविधता शब्द का प्रयोग विल्सन के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। टांसले से एक चीज याद रखिएगा, इन्होंने सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग किया था।
क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है राष्ट्रमंडल खेल 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो राष्ट्रमंडल खेल 2022 की बात कर रहा है तो ये बर्मिंघम इंग्लैंड में आयोजित किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। 2018 में जो 21वां कॉमनवेल्थ गेम था वो गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में किया गया था और ये 2022 में 22वां कॉमनवेल्थ गेम है जो बर्मिंघम इंग्लैंड में किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है हाल ही में किस राज्य में चेरी ब्लॉसम उत्सव मनाया गया? तो चेरी ब्लॉसम उत्सव मेघालय में मनाया गया, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मेघालय से याद रखिएगा, अभी तत्कालीन यहाँ के सीएम का नाम है कॉनरोड संगमा और यहाँ के जो गवर्नर राज्यपाल हैं उनका नाम है तथागत रॉय। तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोगों के मार्क्स कितने आ रहे हैं ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप लोग मुझे एक टाइम शेड्यूल बता दीजिए कि जिस टाइम में आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करवा दिया जाए कि 8 बजे मैं डेली ऑनलाइन आप लोगों का क्लास स्टार्ट टेस्ट करवा दूं या 9 बजे करवा दूं। कोई मॉर्निंग का टाइम बताइएगा या फिर कोई इवनिंग का टाइम बताइएगा। दिन पूरे दिन का टाइम नहीं बताइएगा, ten to six, ten to six छोड़ के या तो मॉर्निंग का टाइम बताइएगा या इवनिंग का। तो कोई एक सुटेबल टाइमिंग आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.